बुट इबनेंग बच्छों दसे संतोष्ट वास्तों फ्राम सुपरसिक्ष्टी इसकष्णभाव जैसा कि आप देख रहे होंगे सेंटेंस इंप्रोब्मेंट और यह बेश्ट अन डिफ्रेंट फॉर्म्स आफ वह यह चैप्टर वाइज श्रीज है जो श्रीज आपको दीजा रहे है क्योंकि लागडाउन में आप घर पे हैं और आगे जो एक्जाम शूंगे उनके लिए आप बेहतर प्रिपरिश्ण कर सक तो यह अभी सेंटेंस इंप्रोब्मेंट है इसके आगे फिर फिलिंद ब्लैंक्स और बामन एरोर्स और वी चो सेग्मेंट्स आपके हैं वह आपको दे जाए तो चलिए शुरू करते हैं लेकिन इसे शुरू करने से पहले एक चीज मैं आपको दिखा दो किसमें वह कौन- अब देखें यह जो सेग्मेंट आपका है पार्ट वन है यानि इस तरीके से और भी आपको दे जाने हैं यह पंद्रह मैंने अभी देया है पांसों में से चैप्त्र वाइस आपके लिए ठीक है यह सारी इंप्रोब्मेंट्स है जो आपको करने हैं देखें यह पंद्रह थे और यह सबसे इंपॉर्टेंट्ट जो चीज है जो रिगर्वलर्ली आपके एक्जाम समयाब से पूछे जाते हैं वर्ब्स के रूप में मैंने दिया हुए आपको तो मैं चाहूंगा सबसे पहले आप यह देख लें जितनी भी इंपॉर्डेंट्स हैं वह तो आप जानते होंगे यह irregular works में आते ही हैं जिनकी तीनों forms एक होती हैं लेक एक्जामस में आपको broadcasted दिया जाता है तो यह ध्यान रखें कि broadcast means होता है प्रचारित करना तसार प्रचार करना कह सकते हैं आप नेक्स्ट है forecast forecast जानते हैं भवश्वारी करना होता है उर्वानमान लगाना इसकी भी तीनों forms एक ही है तो फोरकाश किड़कर कभी दिया गया हो तो न यूज करिएगा टेलीकाश्ट भी ठीक वैसे ही है टेलीकाश्ट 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 यह भी irregular work आपकी है यान ने इसमें किसी form आपका change नहीं होता है नेक्स्ट है bleed आप यहान देखे चेंजहोता है ब्लीड फट्ट हो है तो ब्लेड और ब्लेड यह इसकी 2nd और थर्फॉर्म नेश्ट है लीड लीड मीन्स होता है नेत्रत्तु करना आगे ले जाना तो इसकी सेकेंड और थर्फॉर्म लेड और लेड हो जाएगा नेइश्ट लाइट मीनस प्रिकाशिक करना तो लिट्र और लिट्र होचएगा 2nd और 3rd Tibetan इसपीड मीनस गती देना तो स्पड और स्पड होचाएगा नेश्ट है नील, नील मेंस जुकना, तो नेल्ट और नेल्ट हो जाएगा, नेश्ट है बीसेच, बीसेच मेंस इत्रसी टाथना में होना, मेंस अनुने विने करना, विने करना, तो बीसाथ और बीसाथ, यहां से देख लीज़ेगा, बीसेच है फर्स्ट फॉर्म, लेगिन से सेक, सेक मेंस होता है चाहना, इच्छा रखना, तलाश करना, तो सौट और सौट इसकी सेकंड और थर्ड फामोच है, इस तरह हम देख रहे हैं, इनके जो फॉर्म्स हैं, वो हमारे काम आएंगे आगे, ये देखे, नेक्ट वर्ट जो इंपोर्डेंट है एक्जाम्स के लिए अवेक, अवेक है आपका, अवेक मेंस होता है जागना, तो सेकंड फॉर्म अवोग और थर्फॉर्म अवोकिन है आपका, नेक्ट है फ्ली, फ्ली मेंस डर्ट भाग जाना, तो फ्लेड और फ्लेड है, ध्यान रखेगा, फ्लेड के साथ कभी भी अवेक का प्रियोग न पर फार्बेड मेंस मना करना तो फार्बेड और फेर्वेड है आपका फार्ड फार्म होचए है निएट्टर है Losed की सेकन फार्म थार form बहुत सरे बचोंकों ऐसा लगता है कि लऌस होता है थीक है एले डबलियस त्यांなた to translate लूसमेंस होता है यह लूस है जो जोने मिन्स होता second form road और third form written है आपका next word है shine shine में चमकना तो shown और shown second और third form एक ही है आपकी लेकिन show show की भी second form show और यहाँ shown है तो इस तेलिन का फर्क है देखे s h o w n और s h o n e है आप नेक्ष्ट वर है श्लेव श्लेव मिंस वध करना के सही कब तो श्लेव और श्लेव ध्यान के कई बार यह word exams में आपको दिया डिया रहा है नेक्ष्ट वड़ है ishting ishting means दंक मार न किसी को तो इश्टंग और इश्टंग देखे ध्यान से second form और दोनो एक्षि खिगए जो होता है तो यह word की ओर fix हो में जो वफ के रूप हिसो होता है और इसका adjective के रूप में यूज़ होता है next is swing जुलाना, तो swung और swung, इसकी भी देखें, दोनों form एक ही swung और swung एक ही आपका next आपके पास wake किसी को जगाना, woke और woken, देखें ध्यान से wake, woke, woken beer, दो beer होता है ये जो beer उपर में ने लिखा है इस beer में शुता है जन्म देना, इसकी second form bore है और third form born है, ब, o, r, n लेकिन एक और beer होता है, beer में शुता है सहन करना या धारण करना, उसकी second form भी bore होती है, लेकिन third form की spelling जो होती है, वो born होती है next है bid, bid means क्या होता है, प्रयाश करना या बोली लगाना और ध्यान से देखें, इसकी तीनों form से एक है, bid, bid और bid, तीनों means बोली लगाना या प्रयाश करना लेकिन एक और bid है, जिसके means होता है, विदा देना किसी को तो इसकी second form bid और third form bidden है next है fall, बहुत important words यह दोनों है आपकी यह जो fall है, इसके means गिरना, इसके second form fell और third form fallen है लेकिन यहीं fell देखें, यहाँ भी है, first form के रोप में इस fell means होता है, किसी पेड़ क्याली को काट देना इस fell की second और third form felled और fell है आपका next word है find यह find means प्राप्त करना, पाना इसके second form देखें found और third form भी found है देखें, found खुद एक word है found means नीव रखना, अस्थापिक करना इसके second form founded और founded होता है इस सारी वर्प त्यार करेगा, यह verbs मैंने चुन कर के लिए हबाँ यह यह भी verbs जो एक्साम सुगरे में दे जाती है। next टे ग्राइंड ग्राइंड में पेशना होता है। तो ग्राउंड और ग्राउंड है। देखे धियान से second farm ground, third farm भी ground होता है। ground में जानते होंगे, जमीन भी होती है। कारण भी होता है। next hang बहुत बार exam में दिया गया होगा। यादोगा, आप hang means पर लटकाना होता है जिस hang means पर लटकाना होता है उसकी second form और third form hanged or hanged होता है लेकिन एक और hang होता है इस hang means लटकाना जिसे कोई picture लटकाना है आप लटकाते हैं पर old hung second form और third form being 哥 की हुआँ आप और यह last है आपका बहुत important ये दिये ले बहुत बार एक्जामश में आपको दिया गया L-A-Y ये हमका L-A-Y जो ले होता है इस ले मिन्स होता है रखना, दिछाना, ठीक है पड़े रहना इस ले की जो second form, third form होती हो एक ही होती है लेड, लेड जिसके मिन्स रखना या बिछाना होता है उस ले की second form, lade और lade होती है लेकिन ये जो लाइ है इस लाइ मिन्स पड़े रहना lade जाना, सो जाना इस लाइ की second form, lade और third form, lane होती है ध्यान रखिएगा पहला बढ़ है आपका lane ले मिन्स रखना, बिचा देना, इसी second form लेड और लेड होती, third form भी, लेकिन एक और लाई है, जिसके मिन्स लेड जाना, नेहित होना, एस्थित होना, इस लाई की second फ़रम, लेड और फ़रम, लेड होती, जिससे आपके डिमाद में कोई चीज है, तो इसके लिए हम ये उस कर लाई, ले, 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 अगर आप कहीं पर कोई चीज रख रहे हैं, बिचा दे रहे हैं, लिटा दे रहे हैं, तो वहाँ पर ले, लेड और लेड होगा, ठीक है, जरूर तयार के लिएका काम है, एक और लाई होता है, लाई में जोट बोलना, उसकी सेकंड फार्म लाईड होती, ठीक है, यе भी दोनों बहुत बार exam में दे गए हैं, आपको याद होगा, raise मेंस होता है, बढ़ाना किसीं चीज को, क्या होता है, raise मेंस, बढ़ाना, उस raise के सेकंड फार्म, raised और raised होती है, लेकिन raise नगल मेंस, बढ़ाना, यिनि अगर आप किसी चीज को बढ़ा रहे तो यह raise कर रहे हैं आप नहीं कुल चीज अपनी से rise हो रही है तो वह rise का rose second form और third form rising होता है नेश्ट है stroke stroke means प्रहार करना तो second form stroke और किसी चीज़ को आप हलकिसे छूते हैं थपकी देता है तो stroke करते हैं wind यहाँ पे है यह noun की रूप में wind होता है लेकिन word की रूप में wind होता है wind means चाब ही देना होता है तो wound wound इसका second author form होता है तो wound खुद एक word होता है जिसके में चोट पहुचाना धाव देना होता है इसकी second form wounded और third form भी wounded होती है मैं चाहूँ का यह words जरूर आप तैयार कर लीजेगा अगर आपको लगेगा कि यह जरूरी है जरूरी है ज्यान केगा सारी words मैं वही लिए हैं जो exams में और लिड़ी आपसे पूछे देनी है अब हम आते हैं जो हमारी sentence improvement है पंद्र वहाँ पे यह है आपका चले मैनत करते हैं देखते हैं कैसे हम इसको कर लेते हैं as anus was familiar with the road to nearest house he lead the way सोचते रहे हैं as anus was familiar with यहां में एक preposition भी त्यार हो गया हमारा कि कभी भी अगर familiar दिया लिया हो किसी से परचित होने की sense में तो familiar के साथ क्या ले हम विदले किसी से परचित होने के sense में familiar में जैसे मैं आपसे परचित हूँ तो I am familiar with you हो जाएगा तो as anus was familiar with the road to nearest house देखे road to nearest house यानि चुकि anus जो परिचित था यानि वो जानता था the road उस सड़क के बारे में to nearest house जो सड़क किस तरफ जाते थी नीरस के घर के तरफ जाते थी he lead the way अब प्रशन यहाँ पे क्या होगा क्या कभी भी यह portion सही हो सकता है he lead the way किसी अवस्था में नहीं होगा अगर आपको इस थी walk की form से आखनो तो lead, lead, lead होता है तो he के साथ कभी lead तो आएगा नहीं क्योंकि अगर lead आता तो इसके साथ क्या जुड़ा होता S और यह इसलिए भी नहीं आ सकता है क्योंकि present होई नहीं सकता है क्योंकि यहाँ पे देखे क्या है आपका past दिया गया इसका मतलब यहाँ lead या leads तो कभी नहीं आएगा जब भी आएगा past आएगा तो क्या होगा देखे क्या lead the way होगा या फिर lead away होगा या leading ways होगा एक एक देखते हैं क्या leading ways हो सकता है क्या यह हो जाएगा he leading ways कभी नहीं होगा बिना वर्प के तो आप यूज नहीं कर सकते हैं helping वर्प के फिर lead away अगर वो nearest के घर की तरफ लेके गया तो lead away दूर लेकर चला गया ऐसा तो नहीं आएगा और यह past में देखे हैं आपका lead लेड आपको अब में बताया मैंने lead की second form क्या होती है lead इसलिए यहाँ पे कौन सा option बिष्ट होगा a option तो जाएगा as anuj was familiar with the road to nearest house चुकि अनुच नीरस के house की तरफ जो सड़क जाते थी उससे परिचित था इसलिए he lead the way इसलिए उस ने नित्रत्थ किया यह वह लोगों को लेकर नीरस के घर की तरफ चला तो यानि हमारा option कौन सा हो जाएगा यह वाला option हो जाएगा he lead the way ओके दूसरा प्रश्ट आप यह है देखे यह आपका ठीए दब प्रेंश है दब प्रेंश है बेन श्लेड हिज राइवल मैंने अभी आपको पहलें वो वर्क्स के जो फॉर्म्स थी वो मैंने बता दी थी जानवू उसके ताकि यहां के वो चीज़ें आप यूस में ले सके हैं तो अगर आपको याद हो अगर आपक आपको याद हो तो यह जो श्ले है श्ले श्ले मिल्स होता है बद करना के सहिता तो श्ले की जो फर्स्ट फॉर्म है स्ले हो गई सेकेंड फॉर्म आपको याद है श्लेव और थर्फॉर्म है श्लेड है तो पहली चीज़ की यह तो यहां कभी नहीं हो नहीं होगा अब दप अगर ये हैस बीन श्लेड भी हम लेते हैं थार्ट फार्म के रूप में तो पैसे का इस्ट्रक्चर है है यहां दिया नहीं गया है यानि जब भी होगा यह एक्टिव आइस में होगा आपका ठीक है यानि पिंस जो है उच ने अपने राइवल को क्या कर दिया है है मार दिया है उसका वद दिया है तो हैसा श्लेव कभी होगा है के साथ वर्ट की कौन सी फार्म आएगी फर्षट फार्म गलत और यह आ लेली गलत है आपका श्लेड कभी होता नहीं है तो कौन सा हो जाएगा हैज श्ली न क्योंकि हैज के साथ वर्व की कौन सी पार्वाएगी हमेशा थोड़ फॉर्म आएगी ठीक है यानि यह नो इंप्रॉब्मेंट में नहीं होगा सी आप्शन हो जाएगा ठीक है बच्छो चलिए आगी बढ़ते हैं यह आपका थोड़ पर्शन है शच डिस्क्रिपैंसी जो तरीका होता है वो वर्व कल्चर वैसे ही वर्व कल्चर वैसे ही वर्व कल्चर दूसरे देशों के कारी करनी के जो पद्वती है जो रीती है रिवाज है वो सच डिस्क्रिपैंसी जो याद होगा यह चीज अगर आपको याद हो कि find इसकी second और third form याद है आपको found और founder और एक वर्ड खुद है आपका जिस found मिल्श होता है अस्थापिक करना या नीव रखना इसकी second और third form founded होती है तो यह can be founded जो आपका है क्या पैसे वैस में नीव रखने का भाव यहाँ पे है यहाँ पे पाई जा सकती है यानि इस प्रकार की भिनताएं अन्य देशों के कार्य पद्वती में पाई जा सकती है अगर हमको पाई जा सकती है दिया हुआ है और यहाँ पे founded है तो पहली चीज यह founded नहीं होगा जब ही होगा पानी के sense में होगा तो find की second और third form क्या हो जाएगी बच्चों founder यह होगी न तो जाएगर such discrepancies यानि इस प्रकार की भिनताएं can be जब भी can be के बाद या is am are was work के बाद has been have been had been के बाद अगर work कि थर form है तो हमेशा वो पैसे बार्ष है यानि यह subject कारी नहीं कर रहा है उस पर कारीं हो रहा है तो इस प्रकार की भिनताएं पाई जा सकती है in the work culture of other countries can be found देखे यहाँ पे है आपका नहीं कुट भी फाउंडेड यहां भी नहीं भाव है तिवल एक ही आप्षन था जहां आपको पानी के संस में इसका यूज के आगया यह फोर्थ आ गया His speech was broadcasted over the radio last Thursday सबसे पहले यहां देखे last Thursday है ना तभी भी अगर आपको last एगो या नहीं भी आपको yesterday दिया गया हो two days एगो दिया गया हो four years एगो दिया गया हो तो ध्यान रखे वाव हमेशा past and definite का आपको यूज करना होता है His speech was broadcasted अभी कुछ देर पहले हमने प्रहा था कि कभी भी broadcasted नहीं होता है और यहां last Thursday बता रहा है कि हमको past and definite में जाना है तो यह passive verse है उसका speech प्रशारित किया गया तो उसके speech का प्रशारण किया गया था passive verse में आप जानते होंगे इस एमार वाजवर के साथ वर्ब की third form आएगी और third form कभी भी broadcasted नहीं होता है क्या होता है broadcast तो ध्यास देखे वाजव broadcast had been broadcast नहीं होगा क्योंकि मैंने कहा last के साथ past and definite आएगा और has been कभी हो नहीं सकता है क्योंकि यह past के बात कर रहे हैं तो has been कैसे होगा इसलिए एक ही option है वाजव ब्राणिक आप्श्ट नेच्ट आप्शन है पांचमा after the heavy rains last week जैसे last week आपने देखा न तो नहीं समझा है यह past के बात कर रहे after the heavy rains last week यह पिछले सकता जो क्या होई थी भारी बारिश होई थी उसके बाद यारी उसके बाद the water in the lake जो जील का पानी था raised another two feet common sense ले बच्वा क्या यहां पे वो जो water का level था वो क्या बढ़ जाएगा या बढ़ा दिया जाएगा अगर पिछले सकता तेज बारिश होई थी भारी बारिश होई थी तो water का level बढ़ेगा या बढ़ाया जाएगा क्या होगा बढ़ेगा और बढ़ेगा तो फिर दो दो शब्द आप यार करने हमीशा यह दो शब्द राइज और रेज रेज तब प्रियोग करते जब्ल किसी चीज के अस्तर की साता प्रियोग करते जब खुद किसी चीज क्म AF गया होता है ले भाborता raised कैसे हो जाएगा, सोचें, क्या होगा, rise का प्रियोग होगा न, और चुकि पाश्ट है, तो यहाँ second form rise का क्या हो जाएगा, रोज हो जाएगा, यानि यहाँ पे आपको raised का नहीं, rose, rise के second form का प्रियोग करना है, तो देखे कहा है, would raise गलत है, क्योंकि raise का प्रियोग ही नहीं हो सकता है, raise another two feet होगा ही न, क्योंकि raise का प्रियोग ही नहीं होना यहाँ पे, और यहाँ देखे यहाँ past indifferent के second form, rose another two feet, यानि यहाँ पे rose का प्रियोगा आपका, best होगा, c option आपका, और यहाँ चुकिए two है, इसलिए two के बाद देखे क्या है, feet का प्रियोग के यहाँ ठीक है, next sixth after है, बहुत आसान है, यह सारे प्रश्ण बच्चों में ने चुने हैं, जो प्रश्ण एससे में, बैंक्स में दिये गये हैं, यानि यह कोई मैंने बनाया नहीं, इस सारे प्रश्ण आप देखेंगे वही प्रश्ण से जो एक्जाम से में दिये गये हैं, तो आप इनका think advantage ले सकते हैं, next second he threw, he throwed it out of the window, बिल्कुल इससे easy, क्या आपको लगता है, throw जिसके means fake ना होता है, क्या इसकी second form या third form throwed होती है क्या, नहीं न, गलत है न, इसकी second form क्या होती है, threw और third form क्या होती है, याद है, thrown, यहीं होते हैं तो he throwed it out of the window, हिंदी क्या निकल ले, उसने इससे कमरे से बाहर fake दिया, simply past and definite है, तो यहां कौन सी form आएगी, कौन सी form आएगी, second form, अब second form है, threw है न, आगे बढ़ने के आवशुक्ता ही नहीं है, he threw it out of the window, throw कभी नहीं होगा, क्योंकि he के साथ, throw कभी आहीं नहीं सकता है, किसी case में, और thrown कभी नहीं होगा, क्योंकि thrown के बिना has, have, had के कभी आनी सकता है, इसलिए यहां पेखी आप्षना के पास है, क्या बढ़ने है, three, okay, seventh आगया, चो, the inflation rate raised to 10% last month, अब तो आस्तान हो गया होगा ना, जो inflation rate है, यानि जो मुद्रा इस्तीत की दर है, वो last month, last month, last month, जैसे ही आपके दिमाग में आया, तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, यही आना चाहिए ना, past, indefinite, आना चाहिए ना, तो the inflation rate raised, अभी नहीं होगा, रेस वैसे भी नहीं होगा, सोचे आप, inflation rate जो है, वो खुद को बढ़ाएगा नहीं, inflation rate क्या होगा, बढ़ जाएगा, तो बढ़ाना जो होता है, वो रेस होता है, और बढ़ना, राइस होता है, और यहाँ हमने last month की बात की है, तो राइस की second form, past infinite में use करना होगा, तो जब भी होगा, क्या हो जाएगा, बढ़ने के आउश्पता ही नहीं देखे, रोज हो जाएगा, राइस कभी नहीं होगा, क्योंकि last month है, इसलिए past infinite second form आएगा, यह नहीं होगा, और raised होगा नहीं, क्योंकि मैंने कहा, वो inflation rate बढ़ा आएगा नहीं, वो क्या होगा, बढ़ जाएगा, तो option क्या होगा आपका, रोज हो जाएगा, आथवे question पे हम लोग आ गए, यानि आधे करीब होगा हम लोग, he lay on the grass, enjoying the sunshine, जैसे ही पिच्चों आपने देखा होगा, enjoying the sunshine, तो आपके मन में एक प्रश्ट आना चाहे, क्योंक क्योंकि यहाँ the sunshine, खुद object का क्या कर रही है, कारी कर रही है, इसलिए यहाँ पे आपको किसी reflexive pronoun का प्योग नहीं करने क्या हो शकता है, तो he lay on the grass, याद है आपको, lie, lie means, late जाना, पड़े रहना, यही सब होता है न, इस्थित होना, तो lie की second farm क्या होती है, late, होती ही न, अब देखते हैं, he laid, क्या है, laid होगा, he laid on the grass, enjoying the sunshine, क्या उश्थने, मतलब, बिच्छा दिया, रख दिया, ऐसा कोई नहीं, यहाँ पे sense क्या है, यानि सूरस की धूप का आनन्द लेते हुए, वह घास पर laid लिया, लेतने वाले sense में क्या होता है, lie, यही होता है न, तो lie की second farm क्या होती है, यह आप करें, laid, तो फिर आप देख लें क्या होजाएगा, कुंसा होगा, no improvement होजा है, यही होगा न, no improvement, यह laid होगा नहीं, क्योंकि याद हो गया होगा, लेट तो नेत्रतु करने के sense में हम यूज़ करते हैं, laid की second farm, यह laid होगा नहीं, क्योंकि इस laid का आपको याद होगा, यह जो laid होता है, इसके means होता है जूट बोलना, इसकी जो second farm होती है, वो laid और third farm इसकी laid होती है, यह दोनों यहाँ नहीं होगे, जब भी होगा, यहाँ क्या होगा, ले ही होगा, past end of net में, यहाँ पे no improvement क्या होगा होगा नमे पे आगए हो लोग, some passengers, कुछ जो यात्री थे, were flown to Paris on the last trip, यह पिछली यात्रा पर, last trip पर, उन्हें कहां ले जाये गया, जहाँ से, पैरिश ले जाये गया, यह जो some passengers से, अगर आप ध्यान से देखेंगे एक चीज़ यहाँ पर, were को underline नहीं किया गया है, केवल flown को underline किया गया है, flood यहाँ कभी नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर आपको याद हो, यह जो flood है, यह किसके लिए होता है, flea के लिए होता है, flea means होता है, डर कर भाग जाना, नहीं ने sense है, यह file का कोई sense आपका नहीं, file समस्ते होंगे, जब आपको किसी पर कोई मुकत्मा गर्यकर आते हैं, तो उसे loss करते हैं, file करते है, flea हमारे पास है, अब अगर flea है, यह flea किसके अस्थान पर आएगा, यहाँ पर आएगा, a common sense link, some passengers were flew, कभी हो सकता है, वर के साथ कभी flew आ सकता है, कभी नहीं है, इसलिए यहाँ पर आपको कुई correction के आवशक्ता नहीं, क्योंकि वर के साथ already आपकी fly की third form, passive bias में यूज़ किया गया है, यानि उन्हें टेरिस last trip पर ले जाये गया, जहाँ से passive bias में यूज़ किया गया, इसलिए वर के साथ, वर के कौन से form है, third form, या किसी correction के आवशक्ता नहीं पढ़ी गया, ये हमारा option क्या हुद आएगा, ये टे option, दस में question पर आगे हम लोग, within a few minutes, within a few years, sorry, within a few years, most of the, most of the fertile land, ये अधिकतर जो उपजाव जमीन थी, हैड अंदर मेंट फोर्शिबल इंडिगो कर्डिवेशन, नीजी जो खेती होती थी, उसे इंडिगो कर्डिवेशन कहते थे, तो within a few years, यानि कुछ वर्शों के अंदर, most of the fertile land, यानि अधिकतर जो उपजाव लेंट था, उसका अधिकतर हिस्सा, हैड अंडर्वेंट, अंडर्वेंट, ये ध्यान से रेके बच्चों, अंडर्वेंट, कभी हो ही नहीं सकता है, क्योंकि हैड के बाद जब भी आएगा, वर्व की कौन सी फार्म आएगी, थार्वार्म, तो ये देखें, अंडर्वेंट होता है, अंडर्वेंट मेंस होता है, बदास्त करना किसे चेज़ को, किसे चेज़ को सहन करना, तो अंडर्वेंट की सेकेंड फार्म जो होती है, वो होती है, अंडर्वेंट, और इसकी था क्या होगी अंडर गौण होज़े यह होगी अगर यह होगी तो hail के साथ while की काउन सी fall अंडर्गान तो यह तो लिब़ो अपका कभी नहीं होगा अब यहां देखते हैंaran अंडर्वैंड कभी होगा कभी है अंडर्गान विल्कुल होगा और यहां आप वास अंदरगान पैसिप का तो है निया आपका एस एक्टिब का इस्टक्चर है तो फिर हैड अंदरगान हो जाएगा यह आप्शन को जाएगा ठीक है और 11 पे आगए हम लोग इन आवर कंट्री हमारे देश में वीमेन है अपर्चुन्टी यह तो सही है वीमेन है अपर्चुन्टीज औरतों के पास अवसर है अपर्चुन्टीज है तो यातरी राईच में जोता है बढ़ना उठना और रेस में होता है उठाना तो अगर हिंदी समझे см हमारे देश में आर्तों के पास अवशर है क्या होने की बढ़ने की अपना अस्तर उठाने की to top in every walk of life यह जीवन के हर्च के इत्र में तो क्या होगा have been having opportunities कोई मतलब नहीं है सोच करें क्योंकि यहां rise race कोई मतलब भी नहीं दिया ही नहीं है have had opportunities have had opportunities in our country हमारे देश में women have had opportunities हमारी आउरतों के पास आउसर रहे हैं to top in every word तो है यह नहीं बिना वर्ब के कैसे होगा यह have opportunities to raise to top have opportunities to raise उठाने का नहीं उनके पास आउसर है किस सीज़ का उठने का यह अपने लेवल को उठाने का आउसर है तो have opportunities to raise उठाना not उठाना have opportunities to raise उठाना तो यहाँ पी आपको किसी करेक्शन क्या उठाने आउसर नहीं और लिड़ी वहां कि क्या है आपका सही होच है ठीक है और ये तीन चार और है आपके पास ट्वेल्थ हाँ है तक गवर्नर हैस और गुड़ कलेक्शन आफ पेंटिंग सो एडोरिं दो वास आफ दो राजभावन दो वर्स यहां जान लेहाँ एक अडोर और एक ओडार ठीक है अडोर मींज होता है किसी के प्रती श्ठधा प्रदर्शित करना बहुत अदिक प्रेंबहाव दिखाना और अडोर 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 मींज होता है सजाना डेकोरेट करना किसी चीज़ को गौर्णिस करना ठीक गौर्णर करना तो Adorn means अगर श्द्धा प्रदर्शित करना और Adorn means सजाना उसे इसको गौर्णिश करना, डेकोरेट करना तो यहां भाव क्या है The Governor has a good collection of, जैसे ही आप ने देखा कि यहां good collection of है, तो हर हाल में plural ही आएगा, पेंटिंग से ही आएगा तो वैसे ही आप देखें ही पेंटिंग, यह मैटर खतम, यह मैटर खतम, यह दो होई नहीं सकते हैं क्योंकि a collection of a good collection of के बाद जब भी आएगा plural आएगा, तो यह दो लोग फिनिस, अब हमारे पास बचा है, पेंटिंग से अडॉर्निंग किया जायगा, किसको उन दिवारों को उन टेंटिंग से क्या किया जाएगा एडौर्न किया जायगा, तो आपको बहुत ज़्यादा सोचने के आफ़श्रकता नहीं है जोबी बच्चे आपने समस्त रहे पेंटिंग उसको क्या किया जाना है एडवvand मिल्स सजाना, adorning the walls, यानि उन दिवारों को सजाने वाली जो पैंटिंग्स हैं, आप दरगाज हो, यानि राजभमन की दिवारों को सजाने वाली जो पैंटिंग्स हैं, गवर्नर ने उसका अच्छा खासा collection क्या कर रखा है, जुटा रखा है, तो यहां पर आपका एक ही option थ पैंटिंग्स हर हाल में होगा, और यह adoring नहीं होगा, क्या होगा, adoring होगा, इसलिए मैं इसका नाम दिया है, वर्ब से समझने जो concept है, वो इस पर पूरा आपको सारी improvements उसे पर देए गए हैं, चलिए आगे देखके, 13th, all their efforts, वर्ब direct, वर्ब direct, यहीं पर आपकी बहुत से कुर जाने चाहिए, यहीं पर आपके मन में एक प्रकार का ठेंक अंदेशा होना चाहिए, कि वर्ब के बाद direct वर्ब की रूपे कैसे हो सकता है, या तो वर्ब की INZ फार्म होगी, active वायस्त में, या passive वायस्त में वर् All their efforts, उनकी सारे प्रयाश वर्ब direct, यहीं उनकी सारे प्रयाश वर्ब ड़ेरिक्ट इसार निर्देशित थे ,iewर्ब कि सामंझव अनले लोगों की बिभिन गूपों के बीच और वहीं बहुत वर्ब देशा निर्देशित थे ? प्रमोट हार्मोनी, क्या भरकाने के लिए ? साम प्रयाश दशाअन ब्रभ था और औरके साथ वर के कौनसी फार्म अगे भी बच्छों कौनसी फार्म तो फिर देखे यहां पर वर डेरेक्टिंग नहीं होगा क्योंकि हमें पैसिव का इस्ट्रुक्चर चाहिए वर डेरेक्टिड एट यह एट है जो चीज को रोग दे रहा है जिसकी वज़र से नहीं होगा एक मिल्बस यह वर डेरेक्टिड होगा ना वर के साथ वर की थर्ड फॉन और फिर यहां डेरेक्टिड टो यहां हमारा कौन सा आप्षन होगा श्रेयां पसको बचाएगा ठीक है जो बच्चे टैली बार जुड़ रहे हैं हो बच्चे सब्सक्राइब कर लिए और जो बच्चे देख रहे हैं यह समस में आ रहा है वो लाइक भी करते जाएं कमेंट भी करते जाएं ताकि उससे ही आपके टीचर किन कहीं इंकरिमेंट मिलते है कि आठीक हो आगे और प्रेयाश करें चली और आगे बढ़ते हैं हुँ 14th question आगे है 2nd last question one of the suspected players जैसे ही आपने देखा one of the suspected players ते भी ध्यान रखेगा कब भी अगर आपको लगे कि one of दिया गया है तो one of के बाद हमेशा plural on table noun दिया जाए और बहुत बार example में दिया जाए ठीक है तो one आपके बाद हमेशा plural तो यहां तो फिलाल आपका sentence इंप्रूर्मेंट है नहीं तो one of the suspected players से है वो तो तुरुत समझ जाए पहले आप one आपके बाद जो noun हैगा प्रोनाउंड हैगा वो तो plural आएगा लेकिन आपकी जो वर्व होगी वो वर्व आपकी क्या होगी singular होगी हमेशा याद रखे हैं अगर one आपका subject है उसकी जो वर्व होगी वो हमेशा singular होगी तो यहां जो have है यह यहां थताई नहीं हो सकता है यहीं पर गलत है अब अगर आप बहतर करना चाहते हैं जो आपसंस है वो देख लें यानि यह आप्शन आपका कभी नहीं होगा नहीं ना तो one of the suspected players have open admittance यानि उसकी खुली स्वीकृति है that he had resorted to taking dough यानि उसने कहीं कहीं जो नशीली दवाई होते ही में ड्रॉक्स होते हैं उसका उसका उसने क्या किया है सेवन किया है उसकी खुली स्वीकृति है यानि उसने खुले रूप से स्वीकार किया है तो यह तो हो नहीं सकता है आपका फिर आपका एडवर्ब आ गया और फिर वर्ट की थौर्ड फॉर्म है ना आपको याद होगा जो एडवर्ब आप मैनर होता है वो helping और main work के बीच म कभी होगा कभी नहीं तो यानि हमारा आप्शन क्या हो जाएगा यह कि one of the suspected players में से एक प्लेयर जो संदेख्द है है सब openly admitted उसने खुले तोर पे स्वीकार किया है that he had resorted to taking dog कि उसने कुछ ऐसी दवाओं का सेवन किया है जो दवाओं क्या थी restricted थी यानि हमारा कौन सा आप्शन हो जाएगा से आप्शन हो जाएगा और यह हमारे पास लाश्ट प्रस्चन है 15 थो the problem lay that he was so unused to this lifestyle the problem lay यानि वो समस्या नहें थे that ki he was so unused to this lifestyle the problem was lying was lying उस तमस्या पड़ी हुई थी यह सेंस तो नहीं होगा हमारा नु यह in that he is in that kis is नहीं गलत है the problem lay in the fact यह हो सकता है यह पहले इतना portion the problem lay in the fact यानि वो जो समस्या थी lay in the fact इस तथ्य में नहीं थे that ki he was हो सकता है और देखते है the problem is lying फिर देखे यहां यहां is lying यहां was lying यह भी नहीं होगा in the fact यानि अगर हम ध्यान से देखें तो हमारी second form है समस्या नहीं थे यानि पाश्ट लेना है यहां पाश्ट कौन सा हमारा है यहीं न ले इंदा फै इस सचाई में नहीं थे यानि वो समस्या इस तथ्य में नहीं थे कि that he he was so unused to this lifestyle कि मैं इस lifestyle से पूरी तर से क्या था unused था यहां हमारा option जो होगा वो पाश्ट की वज़े से यह होगा ले पाश्ट इंडपने यह 15 आपके पास sentence improvement के questions और सारी questions मैंने आपको ससे और bank में आये हुए ही दे हुए है ताकि आपका फायदा हो आगे जो next आपको part 2 का वीडियो दिया चाहेगा उसमें भी इसी तरह से 15 questions आपको दे जाएंगे और जो main verbs होंगे दे जाएंगे ताकि उन verbs को आप त्यार कर लें और निश्चत है विस्वास करें वो verbs आपके exams में regularly आपको दे जाएंगे तो इस आश्चा और विस्वास के साब कि आप support करेंगे अन्य बच्चों को भी बताएंगे और जरूर अपने दियू से ह जो कमियां हो जो अच्छाइयां हो उन्हें शेयर करें ताकि बहतर और करने की कोशिच के जाएंगे तैंक्यू मिलते हैं निक्स टू पार्ट टू सेंटेंस एफ्प्रूम्मेंट के पार्ट टू में थैंक्यू